नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ये वीडियो SSC CHSL 2021-22 के जो एस्पिरेंट हैं, जिनका tier-2 exam 18 सितंबर को लगा हुआ है, उनके लिए क्लास जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि बहुत कम टाइम आपके पास बचा हुआ है। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रयास कर रहे हैं कि आपको कंटेंट प्रोवाइड कराया जा सके, ताकि आप बेहतर से बेहतर अपने एग्जाम में करके आओ। तो आज जो आरटीआई की कॉपी हम लोग एक्सप्लेन करने वाले हैं, उसमें जो स्टूडेंट का स्कोर है वो 50 से आउट ऑफ 100। तो बहुत कुछ यहाँ से सीखेंगे। इसने जो ऐसे में स्कोर किया है वो 27 किया है और प्रिसाइज में कितना किया है स्कोर 23 किया है। ये CGL 2020 की कॉपी है, तो कम्प्लीटली इसका पोस्टमार्टम करेंगे, इसमें क्या सीखने लायक चीज़ें हैं, क्या इम्प्रूवमेंट इसमें हो सकते हैं और कहाँ पे कमियाँ रह गई, आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है, सारा कुछ यहाँ पे हम लोग समझेंगे। ठीक है, ये जो कॉपी है वो हिंदी मीडियम की कॉपी है, तो बहुत कुछ यहाँ से आप लेके जाने वाले हैं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए। उसके अलावा अब जो बचा हुआ टाइम है उसमें आपको सिलेक्टेड कंटेंट पे काम करना है, तो इसके लिए आप हमारा कंटेंट ले सकते हैं। इसका हमने प्राइस जो है वो बहुत कम कर दिया है, केवल इसका प्राइस 199 रुपीज़ है। इसमें जितना भी सिलेक्टेड कंटेंट है, जैसे कि 100 प्लस लेटर, प्रिसाइज और उसके अलावा ऐसे, इनका फॉर्मेट, आरटीआई की कॉपी 50 प्लस, उसके अलावा ढेर सारे वीडियोस, तो ये सारा कुछ मिलेगा। 4 से 5 मैं आपकी कॉपी भी चेक करूँगा। तो अगर आपको ये कंटेंट लेना है तो करना क्या है, 6307185699 इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो CGL 2020 में जो टॉपिक आया था आपका, वो आया था कोविड नाइन्टीन का भारतीय जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। तो सबसे पहले मैं हर बार यही बात आपको समझाता हूँ कि टॉपिक को अच्छे तरीके से आपको समझने की ज़रूरत है। तो कोविड नाइन्टीन का भारतीय जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, आर्थिक रूप से क्या प्रभाव पड़ा, सामाजिक रूप से क्या पड़ा, लोगों की आम जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, तो जितने भी डायमेंशन में आप सोच सकते हो वो सारी चीज़ें आपको बतानी है। उसके अलावा ये हमारे लिए क्या अपॉर्चुनिटी लेके आया, इससे क्या-क्या नुकसान हुए हमें, तो वो सारी चीज़ें आप एक्सप्लेन करोगे। ठीक है, तो जो इन चीज़ों को, इनके मतलब आसपास चीज़ों को एक्सप्लेन करेगा उसको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और अगर आप दिशा से भटक जाओगे, जैसे यहाँ पे ये पूछा गया आपसे, जो टॉपिक पूछा गया वो पूछा गया कोविड नाइन्टीन का भारतीय जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, आपको उसके इम्पैक्ट के बारे में बताना है। वो चाहे किसी भी मतलब एस्पेक्ट में आप बता सकते हो, जितने मैंने बता दिए, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, ठीक है, उसके अलावा आम दिनचर्या में, तो जितने भी एंगल आप ढूंढ सकते हो, मतलब जो प्रभाव के इम्पैक्ट हैं वो आप सारे बता सकते हो। लेकिन अगर आपने सिर्फ कोविड नाइन्टीन देखा और कोविड नाइन्टीन पे लिखना स्टार्ट कर दिया तो आपको अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। तो बस यही डिफरेंस आपको समझना है। आपको ज़रूरी नहीं कि फैक्ट्स आपको पता हो, ये ज़रूरी नहीं कि आपको कोटेशन याद हो, लेकिन अगर आप टू द पॉइंट चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे तभी आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं कि क्या इन्होंने लिखा, किस तरीके से, और क्या और गुंजाइश हो सकती थी। इन्होंने लिखना स्टार्ट किया कि कोविड नाइन्टीन एक प्रकार का विषाणु जनित रोग है।
वायरस है। यह रोग चीन के वुहान शहर से फैलना शुरू हुआ, बिल्कुल सही, यहाँ तक भूमिका बिल्कुल सही बना रहे हैं। और आज यह विश्व के लिए एक महामारी है। इससे बहुत सारे राष्ट्र प्रभावित हुए हैं। बहुत सारे राष्ट्रों में इसके कारण से अनेकों मृत्यु के साथ साथ जीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। कई देशों में इसके कारण बहुत ज़्यादा गरीब गरीब आ गई है। तो गरीब नहीं बल्कि क्या होगा, गरीबी होगा। तो इन छोटे छोटे पॉइंट्स को आप ध्यान से देखिए। और मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, तो इंट्रोडक्शन आपकी बच्चों वाली नहीं लगनी चाहिए। ये लगे कि कोई ऑफिसर लिख रहा है, ठीक है, और ये सीजीएल की कॉपी है, तो आप एक ऑफिसर बनने जा रहे हो तो कम से कम आपकी जो बर्तनी हो वो स्टैंडर्ड हो। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो इन चीज़ों को आपको देखना पड़ेगा। उसके अलावा जो पॉइंट आपको लग रहे हैं इंपॉर्टेंट है उनको आप नीचे अंडरलाइन भी करते चले जाओ, ठीक है। गलतियाँ आपको नहीं करनी, गलतियों से बचना है। कोविड नाइन्टीन का प्रभाव भारत पर भी काफ़ी अच्छा खासा पड़ा है, तो ये बिल्कुल गलत है। काफ़ी मतलब गहरा प्रभाव पड़ा ये बोल सकते थे, इसका काफ़ी विस्तृत प्रभाव पड़ा है, काफ़ी गंभीर प्रभाव पड़ा है, तो ये काफ़ी अच्छा खासा ये ठीक लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। भारत एक विकासशील देश है जिसकी अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही थी, लेकिन इस महामारी के कारण भारत की अर्थव्यवस्था पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। बिल्कुल वही बात फिर इन्होंने लिखी है। भारत में कई फैक्ट्रियां, कोचिंग क्लासेस और बहुत सारे और बहुत सारे उद्योगों के बंद हो जाने से आम जनमानस को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। कई बड़े-बड़े शहरों में काम करने काम करने वाले मजदूर अपने घर वापस जाने लगे। इससे भी उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा। कोविड नाइन्टीन का प्रभाव छात्रों पर भी बहुत ज़्यादा पड़ा। तो देख रहे हैं आप लैंग्वेज किस तरीके की है, तो ऐसी लैंग्वेज से आपको बचना है, यहाँ से यही सीख मिलती है। कोविड नाइन्टीन के दौरान सारे स्कूल तथा बड़े-बड़े, ये भी गलत लिखा, संस्थान को बंद कर, कर दिया गया ताकि इस संक्रमण को फैलने से रोका जा सके, और यह कुछ हद तक कामयाब भी रहा। लेकिन इस सब का असर, इस सब का असर, इस सब का असर रोंगटे खड़े, इस सब का असर छोटे छोटे पढ़ने वाले छोटे पढ़ने वाले बच्चों पर बहुत ज़्यादा पड़ा। सरकार ने कोविड नाइन्टीन के दौरान ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा दिया, जिससे बच्चों की शिक्षा में कोई दिक्कत ना आ सके। कोविड नाइन्टीन के वजह से छोटे मोटे व्यापार करने वालों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। भारत में कई बड़े सिनेमा हॉल, जिम, कॉलेज आदि को कोविड नाइन्टीन के दौरान बंद करना पड़ा। इससे उनके मालिकों पर अच्छा खासा असर पड़ा। भारत में अच्छे अस्पताल न होने के वजह से लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। ख़ास तौर पर हमारे गाँव में कई नकारात्मक पहलुओं के बावजूद कोविड नाइन्टीन के कारण भारत के लोगों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता आई और साथ ही हमारे अस्पतालों की संख्या भी बढ़ बढ़ी है। इसके कारण भारत में ऑनलाइन शिक्षा को भी बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला। तो आप लोग देख पा रहे होंगे, पहली बात तो इनका जो एक्सप्लेन करने का तरीका है वो ठीक नहीं है। कभी किसी टॉपिक पे मतलब अस्पतालों की कमी कभी बता रहे हैं, कभी बता रहे हैं कि बहुत लोगों ने ध्यान रखा, अस्पतालों की संख्या भी बढ़ी है। तो पहली बात तो ये आपको गवर्नमेंट की जो है बुराई नहीं करनी है, ठीक है। अपनी बर्तनी पे ध्यान देना है, अपनी राइटिंग पे ध्यान देना है। इस तरीके की जो कटिंग करते हैं इसका भी बहुत गलत इम्पैक्ट पड़ता है। हो सकता है एक दो नंबर इनका इस वजह से काट लिया गया हो, एक दो नंबर इनका वर्तनी की वजह से काट लिया गया हो। तो इनके जो मार्क्स 27 देख रहे हो, 35 के आसपास मार्क्स ला सकते थे अगर इन्होंने ठीक ठाक तरीके से। देखो इन्होंने पॉइंट सभी डाले, ऐसा नहीं कि कोई पॉइंट नहीं बताया, सब कुछ बताया, लेकिन उसको बताने का ढंग सही नहीं है। तो यही चीज़ आपको अपनानी है। आपसे यहाँ पे पूछा गया इम्पैक्ट क्या है, तो उनको मतलब एक सीध में बताइए कि ये ये इम्पैक्ट पड़े हैं, ठीक है, और इससे हमें क्या लर्निंग क्या मिली है वो आप कंक्लूजन में जोड़ सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारा कुछ समझ पाए होंगे आप। अब देख लेते हैं प्रिसाइज। प्रिसाइज में आप लोग समझ लो, प्रिसाइज लिखने का तरीका क्या होता है। जैसे कि ये यहाँ पे टोटल जो शब्द हैं वो 260 है, यानी कि इसका वन थर्ड आप करोगे तो आपको पचासी के आसपास प्रिसाइज करना है, ठीक है। प्रिसाइज राइटिंग जब करोगे तो कोई भी इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो आपका मिस नहीं होना चाहिए। कॉपी कुछ भी नहीं करेंगे आप, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको मिस नहीं करेंगे, कोई कोटेशन आप यूज़ नहीं करेंगे, हमेशा इनडायरेक्ट स्पीच में आप बात करेंगे। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आप अगर इसे बहुत अच्छे तरीके से करना चाहते हो तो पूरी प्रिसाइज को एक साथ नहीं तोड़ सकते हो, तो उनकी दो दो लाइनों को, एक एक लाइनों को तोड़ने का प्रयास करो, ठीक है। जैसे इसको पढ़ेंगे, पढ़ने के दौरान ही हमें टाइटल इसका समझ में आ जाएगा। और ये माना जाता है कि प्रिसाइज कम से कम दो से तीन बार आप ज़रूर पढ़िए, और जो सी एच एस एल वाले बच्चे हैं वो प्रिसाइज को ज़रूर देख के जाएँ, क्योंकि प्रिसाइज राइटिंग भी आ सकता है। और मैंने जो कंटेंट मैं आपको दे रहा हूँ उसमें प्रिसाइज मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है पाँच से छः एग्जाम्पल के साथ, बहुत आसान भाषा में समझाया हुआ है, आप आराम से प्रिसाइज कर ले जाओगे और नोट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो करना क्या है इसके लिए six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आपको मैसेज करना है, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मानव प्राचीन काल से ही मादक पदार्थों का सेवन करता आया है। तो इसका मतलब है, ये बात बिल्कुल इंपॉर्टेंट है कि भूतकाल से जोड़ रहा है, तो भूतकाल ध्यान रखना है, और मादक पदार्थों का यूज़ बोला गया तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी हम मेंशन करेंगे जब इसका हम संक्षेपण करेंगे। समाज में इसका प्रयोग एकदम नया नहीं, यानी कि काफ़ी पुराने टाइम से हो रहा है। प्राचीन काल में मादक पदार्थों में ये इंपॉर्टेंट है, तम्बाकू, गांजा, तम्बाकू, भांग, गांजा, चरस और शराब हुआ करती थी। इन सब का प्रयोग समाज में होता था, लेकिन उनकी मात्रा कम थी। कभी कभार खुशी के अवसर पर मित्रों के संगीत में या अकेलेपन में मनुष्य इनका सेवन करता था। इन पदार्थों के सेवन से मनुष्य का मन कुछ समय के लिए यथार्थ से अलग हो जाता था। रक्त का संचार तीव्र होने लगता था, जिससे मदहोशी सी छा जाती थी और मनुष्य कुछ सोच नहीं पाता था। ऐसे भ्रम को सुख मानकर क्षणिक सुख की अनुभूति के लिए इनका सेवन किया जाता था। इन सब का अधिक प्रयोग करने वाला समाज में हे दृष्टि से देखा जाता था। तो ये पास्ट काल की बात कर रहा है। फिर लेकिन 19वीं शताब्दी, इसका मतलब है इसने प्रेजेंट सिनेरियो को भी यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, यानी कि इसका भी हमें जिक्र करना पड़ेगा। में आकर तो समाज का हर वर्ग इस प्रयोग को करने लगा, यानी कि कहीं ना कहीं जो मादक पदार्थ हैं उनसे रिलेटेड आसपास टॉपिक आपका चल रहा है। तो टाइटल का कहीं ना कहीं आपको आइडिया लग गया होगा। लोगों ने जीवन को नशे में उड़ाना शुरू कर दिया। आज समाज का निम्न वर्ग, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग, अमीर वर्ग, गरीब छात्र छात्राएं, व्यापारी, मजदूर, रिक्शे वाले, ट्रक वाले सभी इनका सेवन करने लगे हैं। सर्वेक्षण करने पर पता चला है कि कोई गम भूलने के लिए तो कोई मित्रों की बाबाई में, कोई जीवन का अकेलापन दूर करने के लिए, कोई हीन भावना से ग्रस्त होने से तो कोई आधुनिक सभ्य होने के भ्रम में इन मादक पदार्थों का सेवन करते हैं। समय की गति के साथ साथ मादक पदार्थों मादक पदार्थों की बढ़ती बढ़ती संख्या बढ़ती गई। अब कोकेन आदि नशीली दवाओं का सेवन प्रचलन में हो गया। तो एक बार में अगर टॉपिक नहीं समझ में आया तो दो तीन बार इसे पढ़िए। तो इसका शीर्षक क्या है कि मादक पदार्थों का मादक पदार्थों का बढ़ता हुआ, मादक पदार्थों के सेवन का तरीका, या ये बोल सकते हैं कि समय के साथ साथ मादक पदार्थों को को प्रयोग करने के बदलते आयाम, इस तरीके का कुछ आपका शीर्षक होना चाहिए। क्योंकि समय के साथ बोला गया है किस तरीके से मादक पदार्थों को पहले मनोरंजन के लिए लोग यूज़ करते थे, अब शौक में यूज़ करते थे। तो समय के साथ मादक पदार्थों का बढ़ता प्रयोग, ये भी एक यूज़फुल आपका जो टाइटल है वो हो सकता है। तो इन्होंने क्या दिया टाइटल, मादक पदार्थों का सेवन, मादक पदार्थों का सेवन, मादक पदार्थों का सेवन बोला है, ठीक है। जबकि यहाँ पे ये होना चाहिए समय के साथ मादक पदार्थों का मतलब किस तरीके से सेवन बढ़ रहा है, इस तरीके का कुछ होना चाहिए। मादक पदार्थ मादक पदार्थों का सेवन बहुत पहले से चला आ रहा है। पुराने समय में मादक पदार्थों में कुछ चीज़ें शामिल थीं, जैसे तंबाकू, भांग, गांजा, चरस और शराब थे। इनका प्रयोग व्यक्ति कभी कभार कर लेता था, खास तौर पर किसी विशेष मौके पर, जिसका प्रभाव उसके जीवन में कुछ समय तक रहता था। इन सब का प्रयोग करने वाले व्यक्तियों को समाज अच्छा नहीं माना जाता था।
समाज अच्छा नहीं माना जाता, समाज में अच्छा नहीं माना जाता था, लेकिन 19वीं शताब्दी में आकर समाज का हर व्यक्ति इसका प्रयोग करने लगा है। इस बुरी आदत से समाज का कोई भी वर्ग बच नहीं पाया है, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, सभी इनका सेवन करने लगे हैं। इसका सबसे ज़्यादा बुरा प्रभाव हमारे युवाओं, युवाजनों पर पड़ा है। वह वह इसके नकारात्मक पहलू जाने बिना ही इसका सेवन बड़े शौक से करते हैं, जिसका प्रभाव उनके आने वाले जीवन पर पड़ता है। इसके सेवन को लेकर बहुत सारे लोगों में बहुत ही गलत धारणा है। जैसे कोई गम भूलने के लिए प्रयोग करता है तो कोई समाज में समाज में से अलग दिखने के लिए। जैसे जैसे समय बढ़ रहा है ऐसे नशीली दवाओं का सेवन का प्रचलन भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो इन्होंने मुझे लगता है वर्ड लिमिट क्रॉस कर दी, ठीक है, 80 से 85 वर्ड से ज़्यादा इन्होंने यूज़ कर दिए हैं, ठीक है। तो पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान रखनी है। उसका उसके अलावा थोड़ा सा कंक्लूड आपको अच्छे से करना है, ठीक है। कुछ चीज़ों को आप एलिमिनेट कर सकते थे और चूंकि इन्हें लेटर ऐसे में कम मार्क्स मिले, इस वजह से इतने मार्क्स मिलना स्वाभाविक थे। 27 वहाँ पे मिले और यहाँ पे 23 मिले। तो ये कम्बिनेशन आपको समझना है। आपको अगर अच्छे नंबर लाने में हर बार यही वीडियो में कहता हूँ कि ऐसे पे अच्छे तरीके से काम करिए और लेटर का सिर्फ फॉर्मेट आपको समझना है। तो ये कोर्स में आपको सारा कुछ लेटर का फॉर्मेट एक वीडियो में, यानी कि एक दिन में आपके जितने भी डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और सिलेक्टेड जो 50 ऐसे मैंने दिए हैं आपको, उन्हीं पे मेहनत करो और कम से कम 4 से 5 ऐसे आप डेली लिखो और कम से कम 10 ऐसे जो है पढ़ो। लिखना ज़रूरी है क्योंकि आपके लिखने के ही मार्क्स मिलेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रयास करो। और यहाँ पे मैं 4 से 5 आपकी कॉपी भी चेक कर दूंगा। तो इसका जो प्राइस है वो 199 रुपीज़। अगर आपको ये कंटेंट लेना है तो करना क्या है, 6307185699 इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। अब आपके पास इतना टाइम नहीं कि आप किसी बुक को पढ़ो, सेलेक्टेड कंटेंट पे सेलेक्टेड दिशा में काम करो और ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रयास करो, वही आपको अच्छे मार्क्स दिलाएगा। और लिखने से पहले सोचो, टॉपिक को अच्छे तरीके से पढ़ो, जब टॉपिक अच्छे तरीके से समझ में आ जाए तो टू the point लिखने का प्रयास करो। तो उम्मीद करता हूँ कि इस कॉपी के थ्रू बहुत कुछ आप सीख पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।